चलिए आज बात करते हैं बिश्व के मानचित्र के बारे में ठीक है तो विडियो को एक दम ध्यान पुर्वग दिखे पूरी तरह से गाउर करके ठीक है अगर आपके अगल बगल में कोई लड़के या लड़किया आवाज करती है या गलत आवाज निकार रहा है आपको ये वाली बात है अक्सर विद्यारती खास करके सो में 90 परशेंट विद्यारती बिश्व का मानचित्र या भारत का जो मानचित्र होता है गलत कर देते हैं ठीक है बनाने में परिक्षा में खास करके ये जो आते हैं बच्चे में तो नहीं आते हैं नाइन्थ टेंथ अलेब इस तक कोई भी स्टूडेन्ट गलत नहीं किया है हाँ, सो में एक आगवा ऐसा इस्टूडेंट होगा मैं प्यूर पूरी तरीका से नहीं बता सकता हूं कि बना ही देता होगा, ठीक है एक दुगा गलत का रिद देता होगा लेकिन मैं इस तरह के बता दूंगा कि आज के बास से आपका कभी भी मांचित्र गलत नहीं होगा खास करके 12 के स्टुडेंट और 10 का स्टुडेंट तो भूल से भी गलत नहीं करते हैं 12 के भी स्टुडेंट इस वार जितना भी पढ़ रहे थे पूरा हैर लड़का लड़किया पूरा स्टूडेंट इस बार बनाया ही है और आके बताया है मैं पूछा था कि यह जो जो चीज आया है उसको हम दर्सानी बोले खाली बाला पेज लिये थे कि कहाँ पर है जैसे हम पुछ दे इस्पेन कहाँ है तो इस्पेन के बारे में बिल्कुल बता दिया था ठीक है तो इसके बाद मैं बताएंगे भारत के मानचितर भारत में मुंबई कहां है तो उसके बाद जो होगा जो नदियां कहां है ये नदी कहां पर है वो पूरी तरह से जो जो नदियां दिखाई देता उसका बारे में ब पर बहुत तरह आपको दिखाई देंगे यानि कि पूरी तरह से कुष्चन होगा 10 का 12 का नबोदय का मेत का कभी-कभी आपको लगभाग बीच-बीच में आपको कोमेडी मिलते रहेंगे ताकि पढ़ाई के साथ-साथ आदमी को माइंड फरेस के लिए कुछ टिप पनिया भी आने बाले समय में इसी तरह की विडियो देखते रही है अब जरूर कुछ न कुछ लक्ष हांसिल जरूर करोगे हां लेकिन बिद्यार्थी में आप ही के तरह गुन होना चीज जिस तरह आप ध्यान पूरवग देख रहे हैं उसी तरह का होना चीज बिद्यार्थी तरह पराना है बिल्कुल सही बात है लेकिन आपका जो पढ़ने का जो तरीका है यह सब पढ़ाई वाला चैनल उसको सब्सक्राइब कीजिए ताकि कुछ न कुछ ग्यान मिलता रहेगा ठीक है बहुत सारा है मेरा चैनल पर आप वीडियो देखेगा तो अस्चर्ज हो ठीक है इसलिए आप पूरी तरह से ध्यान दीजे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करने नहीं भूलना है भूल से भी नहीं भूलना है अभी ही आप सब्सक्राइब कर दीजे नहीं तो आप वीडियो देखते देखते भूल जाईएगा ठीक है तो ध्यान दीजे पूरी तर करते हैं ठीक है अगर समझ में नहीं आएगा तो कमेंट करके हमको बता दीजिएगा कि यहां पर हमें यह चीज नहीं समझ में आया फिर हम दूसरा दिन अजीब तरीका से कुछ बताएंगे लेकिन हमको जहां तक संभव है कि आपको मैं एक बार में ही समझा दूंगा ठीक है तो ध्यान दीजे ठीक है बीश्व कमान चित्र वाली बात है सबसे पहले आपको ध्यान देना है ठीक है एक एक करके एक बार में आप पूरी तरह से याद नहीं कर सकते हैं सबसे पहले आपको ध्यान देना है ठीक है ये बाला हम खाली बाला हम लेकर आ दे दिये हैं, यहाँ पर आपको ब्राजिल है, याद रखेगा, इस तरह के मांचितर हमेशा बड़ा होगा या छोटा होगा, लेकिन इसी तरह का होगा, तो सबसे पहले, मान के चलिए, एक्जाम में आ गए हैं, ब्राजिल कहा है, ठीक है, तो आपको ध्यान देना है, एगो ह अलद बात बुलते हैं, ठीक है, नहीं जाएगा, हो सकता है, दस गो आया, तो एगो भूल से, दस गो में एगो हो सकता है, आपको इधर उदर फसाने के चकर में, कोश्चन इधर उदर से दे दिया, वो अलग बाली बात है, ठीक है, लेकिन दसों में दसों टच करेंगे, ध इसका नीचे में 19-20 हो जाएगा, तो ब्राजिल लिखना है, लेकिन यही ठो इसी के अंदर लिखना है, यह वाला घर के अंदर ही लिखना है, समझे, यह हो गया, यहां से यह हो गया, आपका ब्राजिल आगे, अगर आगया कोश्चन में ब्राजिल कहा है, तो आप हुआ, अस्ट्रेलिया हुआ है, ठीक है, यहां पर ध्यान दीजे, यह जो हुआ, अस्ट्रेलिया हुआ, यहां से यहां जो भी चितर दिया गया है, इस तरह के अस्ट्रेलिया हम यहां भी लिख सकते हैं, ठीक है, अस्ट्रेलिया यहां भी, यहां भी, लेकिन इतने दूर क थे भी एक देश हैं जो न्यृशिलैन्ड किर्केट भी खिलते हैं और खिला है यहाँ पर आने पर रहाख यहाँ पर आंपका लिया इसके बाद जै अफरीका आता है ठीक है अगर अफ्रीका आएगा तो ये बाला जो है ध्यान दीजी ये बाला जो है यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से यहां देख रहे हैं ना यहां से यहां पूरा है अफ्रीका यहां बीच में लिख देंगा अफ्रीका आएगा दक्षिन अफ्रीका अगर एक्जाम में लगा लेना है कि ब्राजील को यहां पर हो गया ठीक है अगर आपको माइंड फिरी नहीं है तो एक बार पहले माइंड को फ्रेस कर ले ताकि दिमाग या ध्यान इधर उधर नहीं जाएगा ठीक है तो ध्यान देना है यह बाला जो हुआ ब्राजील हो गया यह बाला जो है ठीक है यहाँ पर पूरा यहाँ से यहाँ जो है अफ्रीका हुआ ठीक है उसके बाद है आस्ट्रेलिया यहाँ पर जो है आपको आस्ट्रेलिया दिखाई देगा उसके बाद इसके नीचे में है न्यूजिलेंड इसके बाद जो है यहाँ पर न्यूजिलेंड आस्ट्रेलिया न्यूजिल है आपको चार गो याद हो गया होगा बिलकुल असान से याद हो गया होगा ठीक है आपको अब याद करना है सबसे पहले इंपोर्टेंट जो होता है आपको यह चीज याद ध्यान देना है यहां से जो यहां जो जा रहा है यह रेखा अंदर घुस गया है ठीक है जो है जाने आने का रास्ता है पूरी तरह से जगा है तो यहां जो है ठीक है एक रेखा खिचा हुआ है यहां से यहां इसके उपर में है यहां क्या है इटली इस नाम क्या है इस जगा के नाम इटली यहां पर एक छोटा सा टिकली के तरह दिखाई देंगे ठीक है अगर नही यहां पर इटली वही तरह पंक फेलाया हुआ यहां पर ध्यान दीजिए, एक याद करने का मैं ट्रीक भी बता दिया हूँ कि यहां जो ही हुआ यहां पर इस तरह जो हुआ है ठीक है यहां पर क्या हुआ इसका बीच में इटली आप इटली नहीं भूल सकते हैं ठीक है इटली यहां पर हो गया अब आपको इसी के बगल में याद रखना है इसी के बगल में यह हो गया इस्पेन यहां पर क्या हो गया इस्पेन इटली की ठिक जो थोड़ा सा निकला हुआ भागा है वो हो गया इस्पेन और इस्पेन के उपर है फ्रांस इस्पेन के उपर है फ्रांस और फ्रांस के फिर थोड़ा सा जो बगल में जर्मेनी याद रखेगा पहले इतने याद रखना है ध्यान नहीं गया होगा फ उसके बाद क्या है न्यूजी लैंड है न्यूजी लैंड आप बता सकते हैं उसके बाद एक एक करके एक बार में आप चाहिएगा कि पूरा देश के नाम याद कर लेंगे तो याद कभी नहीं होगा ठीक है उसके बाद भारत के बगल में चीन है ठीक है जो चीन भारत का दोनों देश भारत का एक नमर जलन देश हुआ है ठीक है पाकिस्तान इधर जलते हैं तो चीन इधर से जलते हैं ठीक है दोनों अलग अलग देश है जो भारत के कई एकल जवीन आपको पता होगा ठीक है तो हमको राजनीती में नहीं आना है सिकाना है मानचित्र कैसी है ठीक ह नहीं करना है कि इतना देर मैं time दे दूँगा वीडियो में ऐसा नहीं करना है ठीक है time कोई भी चीज में देने से तभी होता है माल लिजेए आप इसकूल में चार गंटा पांच गंटा पढ़ाई कर लेते हैं बेवजा के time वो सतर आएं वो तर आएं इधर उधर हुए जाता है लेकिन आप एक घंटा टाइम नहीं दे सकते हैं आदा घंटा तो क्या देखिएगा वीडियो कभी भी समझ में नहीं आएगा ठीक है तो फुर्शत निकाल के देखिए जिस परकार मान दीजिए आप ध्यान दीजिएगा मेरी बाते को आप फिलीम को देखने में ठीक है दो घंटा अड़ाय घंटा के फिल्म आप देख लेते हैं क्या आपके करियर वाली बात है क्या आप आधा घंटा आधा घंटा 40 मिनट का कोश्चन नहीं देख सकते हैं बिल्कुल असानी से देखिए एक बार समझे मैं फिल्म देख रहा राज 28 गो हुआ मान के चली 28 29 राज है ठीक है 29 राज है 29 राज में एक देख बना है भारत बना है भारत इतना बड़ा है भारत में 28 गो राज है ठीक है उसके बाद मैं बताऊंगा अगला वीडियो जो आएगा भारत के मान चित्र का आएगा ठीक है तो चैनल को सब्सक्रा जनकारी सभी को याद रखना अस्तानवात नहीं है इसी परकार 20 में अपको 100 कुछ मतलब 200 या कुछ मतलब बहुत सारा देश है ठीक है जनकारी हम थोड़ा सा भूल गए है ठीक है किलियरली अगर नहीं बताएंगे तो बेवज़ा बोल के कोई फैदा नहीं किलियरली कोई भी जगा ग्रिन लाइंड यहां जो हुआ आपको पूरी तरह से बता देता हूं यह जो धसा हुआ भाग है ब्राजिल हो गया ठीक है हम क्या बोले इस तरह के चित्र रहेगा यहां से घुरा हुआ घुरा के अंदर वाला भाग पूरा जो है अफ्रीका है अगर बोलेगा अध्रous लेट लेन्ट को पूरी तरहसे प्रेस रक यह किसी के बात ना सुने कोई भी कुछ बोल दे इसके बाद है यहां पर है आश्ट्रेलिया इसके बगल में है न्युजी लैंड इसके बगल में चीन है यानि दाइने साइड भारत के दाइने साइड के ऊपर जो भी भाग है ये बाला भाग ठीक है उसी के ऊपर में चीन है और इसी के जो बगल में है जो यहां जो धसा हुआ है यह पाकिस्तान है यानि यहां से यहां रहना से भारत यह टुकडा दे दिया है पाकिस्तान क वहां पर होगा जाने का यहां से देश के जगहा यहां पर इटली के तरह होगा टिकली के तरह जो बताएं है वहाँ पर होगा इटली यह बताने का मतलब है कि तीन देश एक बार में याद कराना है हो गया यहाँ पर इटली इटली के ठीक बगल में ध्यान दीजेगा इटली के ठीक सामने यहाँ पर हो गया फ्रांस नए यहाँ पर हो इस्पेन, इस्पेन के उपर में है फ्रांद, फ्रांस के उपर में है जर्मनी, जर्मनी के बगल में है पुलेंड, और यहां पर हुआ लंदन, और यहां पर हुआ ब्रिटेन, यहां पर हुआ लंदन, नीचे में, और इसका उपर में हुआ ब्रिटेन, नीचे है लंदन, और उपर है ब्रिटेन ठीक है इतना याद हो गया आप आपको बता रहे हैं इसी तरह करके फोर्म का ठीक है अगर फोर्म भरने से गए तो आपको कोई भी मानचितर से दस नमबर से कोई भी नहीं हटा सकता है ठीक है तो बिल्कुल ध्यान दीजेगा मैं फोर्म के मादियम से बता रहा हूँ ठीक है देखे ये बाला फोर्म लाया हूँ तो आपको बताना है सबसे पहले भी अभी मैंने तुरत बताया था एक याद हो जाएगा ब्रा फो खाली वाला जब तक नहीं लाएंगे तो कभी भी नहीं भर सकेगा ये गो हो गया ब्राजील उसके बाद है आस्ट्रेलिया ये बाला भाग क्या है आस्ट्रेलिया जो यहाँ पर जो दिखाएं है देखे यहाँ पर चितर में यहाँ पर है ना आस्ट्रेलिया ये बाला ह यहाँ पर नीचे जो होगा दक्षिन अफरीका और यह बाला भाग जो पूरा जो है ना कोई देश नहीं है यहाँ पर होगा अफरीका ठीक है यहाँ पर मैंने बोला था इसका उपर में है चीन इसका जो एक टुकड़ा जो है यहाँ पर है पाकिस्तान बिल्कुल हो गया इसक पर गिनिले सबसे पहले आप देश के नाम लिख लिजा आप देश के नाम याद कर लिए बेवाजा कि उल्टा-फुल्टा जो भी हो ठीके उसके बाद आपको याद करना तो यहां पर हों गया आपका क्या बोले घृता के तरह है टिकली के तरह है तो यहां पर हो गया आपका इटली और इटली के यहां पर क्या हो गया बिल्कुल सही बाद बोला इस्पेन इस्पेन के ऊपर में क्या है फ्रांस इस्पेन के ऊपर में हो जाएगा फ्रांस देख लिजे यहां पर क्या हो गया पहले इस्पेन फरांस के उपर में क्या है जर्मानी जर्मानी के उपर क्या है पुलाइन जर्मानी पुलाइन यहां पर दिया गया है यहां पर बिंदा भी पहले से दिया गया है जो मैंने पिछले मतलब दो मैंना पहले जो एक्जाम हुआ था कलाश 12 के स्टीडुन्ट को मैंने समझाया था जो इस तरह के समझ में आया था ठीक है उसके बाद ध्यान दिजेगा यहां पर जो बताए थे ब्रिटेन है यहां पर क्या है यहां पर अभी मैंने तुराज बोला जो एक टुकडा है यहां पर क्या है ब्रिटेन है उपर में क्या है ब्रिटेन और नीचे क्या है थोला सा यह वाला भाग जो है ब्रीटेन है ब्रीटेन के जो नीचे जो धसा हुआ ये है ब्रीटेन और उपर वाला जो हो गया लंदन है यानि कि यहां जो है यह बाला भाग क्या हो गया ब्रीटेन हो गया ठीक है यहां से जो भाग है यहां पर क्या हो गया ब्रीटेन हो गया ठीक है उसक मस सकते हैं ये बाला भाग हो गया जापान बस यही सब को याद रखना जो जो हम बता रहे हैं पूरा याद नहीं करना है ठीक है ये बाला भाग हो गया कनाडा ये बाला भाग हो गया कनाडा के नीचे में उत्री अमेरिका है याद हो जाएगा कनाडा के नीचे में जो है उत् पूरी अमेरिका ठीक है यहां पर क्या लिख देना है उत्री अमेरिका यहां पर हो जाएगा उत्री अमेरिका ठीक है उसके बगल में जो नीचे बाला जो भाग है यहां पर ठीक है यह बाला भाग जो धसा हुआ दिखाई दे रहा है ठीक है यहां से तो पूरी तरह से बंद ह यहां हुआ कि इसके उपर में यहां पर सन्युक्तराष्ट अमेरिका जिसे USA के नाम से जाना जाता है सन्युक्तराष्ट अमेरिका यह हुआ उतरी अमेरिका जो अमेरिका में भी काफी हलकाम पचाया है सिर्फ अमेरिका में नहीं पूरे विश्म में आपको काफी हड़कम छाया है वो है क्रोना वाइरस के कारण से ठीक है तो पूरा देश को छा गया है पूरा इतना बड़ा देश है जरा सोचे ये मेन वज़ा हो गया पता नहीं क्यों कैसे वह ठीक है तो ध्यान दीजे यह हो गया ब्रिटेन लंदन आपको इतने सा याद रखना है आयरलाइंड ब्रिटेन लंदन आयरलाइंड फ्रांस फ्रांस हो गया फ्रांस इस्पेन इटली इटली को याद कर लेना उसके बाद जर्मेनी को यहाँ पर ध्यान दीजे यह हुआ जर्मेनी अप इसी तरह करके दुचार को मैंने ट्रीक बता दिया है यह हुआ आलासका जो यहाँ पर भ्यांग कर भुकाम पाया था ठीक है आपको बता देते हैं यह जगह है आलासका इधर जो है अकसर धरती हिलते हैं तो भारत का जो एक भाग है यहाँ पर हम लोग रहते हैं अस्ट् फुर्ड बोल की जदा अगिंति होती है उसके बाद आपको बता देते हैं यह रूस याद कर लेना है नरवे याद कर लेना है ठीक है नरवे याद कर लेना है और कुछ डेस का नाम होगा मैंने बता दूंगा ठीक है credential आपको बताएंगे सबसे भेंकर चीज है वो है भारत के मानचित्र के बारे में जनकारी लेना है कि कौन सा जील कहां है कौन सा नदिया है अभरक का उत्पादन कहां है चाय की खेती कहां होती है पूरी तरह से आपको समझ में आ जाएगा क्या भारत में रहते हो और भारत के जनकारी नहीं लगे तो कैस से होगा बिल्कुल गलत बात है ठीक है यह भारत की थोला सá जनकारी लेयला छी टौब को बता egent यह जो हौँधिगा ब्राजील्फ हूँधिक इसको कि आद कर लेनाी अरब्या कशना करें यहां पर है परसांत महासागर सिरिलंका जो है नीचे में है सिरिलंका के नीचे में जो है आपको बता दे यह वाला भाग जो है अरब सागर है यहां जो है क्या है अरब सागर है तिन चीज़ याद कर लेना है ठीक है लाल सागर इसमें नहीं दर्साया गया है अगला वीडियो में दर्सा देंगे लाल सागर अरब सागयर यहाँ जो हुआ हिंद महा सागयर हुआ ठीक है यहाँ पर दक्षिन अफ्रीका इसको याद कर लेना है तो ध्यान दीजे इसको याद कर लेना एको थाइलाइन इंपोर्टेंट हुआ ठीक है यह हुआ ध्यान दीजे यह हुआ मलेसिया मलेसिया हुआ मोल मेका सु यह हुआ दक्षिन अफ्रीका ठीक है ध्यान दिजेगा यह हुआ दक्षिन अफ्रीका यह हुआ पूरी तरह से अफ्रीका नमीबिया नाइजिरिया यह सब उतना खास इंपर्टन हैं बहुत काम पुछते हैं बतला 20 बार एकजाम हुआ तक किसी तरह से एक बार पुछ दिए तो तो तरह याद नहीं करना इसको नार्वे याद करले ना, स्विडेन याद करले offspring लेना है इंगलेन को याद फ्रास इसकेन ये सब प्रोरी प्रास जरुमनिय पुलैंड ऋर्थ के बाद है वहां वह सुदी आरब है ठीक है भारत के जो सामने में जो है ये बाला चितर जो गया हुआ है ये बाला क्या है साओधी अरब तो यहां पर आप चितर देखके क्या बता सकते हैं कि साओधी अरब कहा है बिल्कुल असान तरीका से आप बता सकते हैं साओधी अरब यहां है यह बाला चितर जो धसा हुआ है इसी में जो बढ़ा हुआ है यह क्या हुआ सउदी अरब हुआ ठीक है आप चीन को बिल्कुल असाम से देख लिए हैं ठीक है चीन कहां पर है आपको जनकारी हो गया कि भारत की उपर में चीन है आपको यह माइंड भूब आता होगा अगर न भाग हुआ रूस और यह बाला जो हुआ ठीक है यहां पर जो भारत है भारत कैसा होगा तो सोचे इतना बड़ा में थोड़ा बात को गवर कर लिजेगा ठीक है इतना बड़ा संगसार में पूरा संगसार में पहले है तीन भाग पानी गवर कीजेगा बात को यह जनकारी ल भारत है इतना सामने में आपको भारत इतना बड़ा दिखाई देता है तो मैंने आपको बता देता हूं तो इसी में फिर है 28 गो 29 गो राजी है ठीक है तो सुचे कितना छोटा होगा पहले तीन भाग पानी है उसमें जो एक टुकडा बैचा उसमें इतना देश है इतना देश में उतना पानी होने के बाब जूर उतन एक टुकड़ा में थोड़ा सा सुखा हुआ है उसमें भी ध्यान दीजे उसमें भी इतना देश होने के बाब जूर भारत कितना सा लगता है इतना बड़ा होने के बाब जूर इसमें इतना लगता है तो सुचे कितना देश होगा ठीक तो जारखंड में 29 जारखंड में 22 जीला है ठीक है 22 या 23 जीला हुआ है कुछ हुआ है उतना जीला है फिर ये गो जीला में परखंड होता है परखंड के अलावा तब पंचायत होता है पंचायत में गाउं होता है तो जरा सोचे गाउं कितना छोटा होगा तो इतना ने सोचे किसी में एग मालिक होता है वो होता है परधान मंत्री तो परधान मंत्री पूरा देश को चलाना हर जगा आम बात नहीं है आपको यहां देखके लगता होगा कि इतना सा नहीं संबाल सकता है लेकिन नहीं कितना बड़ा है आपको पता है उतने सामें भारत इतना बड़ा वीर देखा रहा हूँ ठीक है अब बिल्कुल असानी से लिख सकते हैं उसके बाद मैंने आपको बताऊंगा भारत के मानचित्र के बारे में ठीक है कौन सा जिल कहा है तो वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब करने भूल गए हैं तो बिल्कुल आप सब्सक्राइब कर दें न देकि हर तरह के वीडियो उपलवद होंगे ठीक है बहुत सारा वीडियो बनाया गया है हर नोलेज का वीडियो है ठीक है इस चैनल पर इसलिए चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर दें ठीक है और पूरी तरह से ध्यान द ठीक है यहां पर आपको ध्यान देनाए गिरिन लैंड हो गया यहां पर हो गया अरजन्टिना यह बहुत इंपोर्टन है ब्राजिल यह हुआ कॉलंबिया कोलंबिया हुआ ठीक है उसके बाद है दक्षिन अफ्रीका यहां पर हो गया आपका अफ्रीका ठीक है यहां पर हो गया अफ्रीका यह बला भाग हो गया आश्ट्रेलिया यह बला भाग हो गया न्यूजिलेंड इसके उपर में जो है यहां पर हुआ भारत भारत के दाइने सा पर चीन जो है ये समोंने ये सामने के नीचे है रूस रूस और चίν के ऊपर में मंगोलिया है मंगोलिया भी लगभग important है उतना नहीं तो यहcoat नियू जिलेंड यह हौ जापान यह हौ मेलेसिया यह थाइन धायलेंड देख लिए कहां पर यह वाला चित्र के यहां जो धासा प्रॉस का एक टुकडा ओवा ठीक यह विश्ण को बता देते हैं यह बदधेशा कैसे युद्धम को आप यह बासा हो नहीं जिए पहले पहला है याद में याद रखना यहां तो जागा थोड़ा ठीक है रहा बीचमे आप वीडियो देखे हैं तो पूरी तरह से समझ माज आ गया यह हो गया बिरिटेन यह हो गया लंदन यह हो गया आयरलेंड ठीक है यह हो गया आयरलेंड एक छोटा सा टुकड़ा है यह हुआ आयरलेंड का एक छोटा सा टुकड़ा है आप इस चितर में लगा सकते हैं कि आयरलेंड कहां है यहां पर अब बिल्कुल लगा दिये यहा बिल्कुल आप असानी से देख लिजे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे अगर कहीं दिक्कात हुआ समझ में नहीं आया तो चैनल पर कमेंट करने नहीं भूलिएगा अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करने भूल गए हैं तो ये बिल्कु गलत बात है क्योंकि इस तरह के वीडियो आपने क्या भी भी नहीं देखा होगा और लाइक करने सब्सक्राइब करने